Up to the annual sum insured का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Up to the annual sum insured का मतलब होता है कि वार्षिक बीमा राशि तक, यानी कि कई बार जैसे आपको ये बताया जाता है कि ये वाला खर्चा आप इतना कर सकते हैं, ये वाला खर्चा इतना कर सकते हैं। जैसे कोई एम्बुलेंस है, वो आप या तो दस हज़ार रुपये तक का उसका खर्चा कर सकते हैं, या अपनी insurance policy का कोई स्पेसिफिक परसेंटेज आप कर सकते हैं, या इसी तरीके से हॉस्पिटल में कोई रूम है उसका चार्ज भी या तो अलग अलग तरीके से कैलकुलेट किया जा सकता है कि हो सकता है पाँच हज़ार तक का आप रूम ले सकते हो, या फिर बीमा राशि का कितने परसेंट। तो उसी तरीके से किसी भी चीज़ के सामने जहाँ ये लिखा हुआ रहता है up to the annual sum insured, तो इसका मतलब है कि मान लीजिए आपका दस लाख रुपए का बीमा है तो ये खर्चा आप दस लाख रुपए तक का ही कर सकते हैं, क्लेम कर सकते हैं, यानी कि आपका जितने का बीमा है उतनी राशि का ही ये खर्चा हो सकता है। तो उसको कहा जाता है up to the annual sum insured. तो इसके बारे में अगर आप और डिटेल से पढ़ना चाहते हैं तो आपकी स्क्रीन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। कोई भी insurance policy लेने से पहले एक बार टर्म्स एंड कंडीशंस को ध्यान से पढ़ें और किसी भी शंका के लिए अपने एडवाइज़र से डिटेल में बात कर लें कि क्या-क्या इस insurance policy में कवर्ड है, क्या कवर नहीं है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।